Learners, we are here to announce our new alpha batch that is ALPHA 2024. हम आपके लिए लेकर आए हैं नया अल्फा बैच ALPHA 2024। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि अल्फा बैचेस होते क्या हैं। देखिए, इंग्लिश को एज अ सब्जेक्ट हम हमेशा से पढ़ते रहे हैं, स्कूल्स में भी पढ़ते हैं, कोचिंग जाते हैं तो कोचिंग क्लासेस में भी पढ़ते हैं, लेकिन कई बार ऐसा हमें लगता है कि जो हमने पढ़ा है ठीक है, याद तो हो गया, बट अगर हमें इसको एज ए स्किल यूज करना पड़े, एज अ सब्जेक्ट तो हमने इंग्लिश को पढ़ लिया, बट एज अ लैंग्वेज इसको अगर हमें प्रैक्टिकल यूजेस में लाना पड़े, लिखना पड़े, बोलना पड़े, लिखा हुआ कुछ पढ़ के समझना पड़े, तो it seems a problem there, एक समस्या सी लगती है। We have got the rules and exceptions of this language, but when we have to put them into practice, we have to write an essay or we have to write an application or we have to write an email simply, then it becomes a problem for us. Uh, समझ में नहीं आता क्या लिखें शुरुआत में, क्या लिखें बाद में, कौन से कनेक्टर्स यूज करें, कौन से मॉडिफायर्स यूज करें, इट बिकम्स अ प्रॉब्लम। कहने का मतलब सीधा सा ये कि इंग्लिश को एज अ सब्जेक्ट तो हमने पढ़ा, हमारे मार्क्स भी अच्छे आए, ग्रेड्स भी अच्छी हैं, but we haven't developed it as a skill. ये केवल हमारे लिए एक सब्जेक्ट रह गया, स्किल नहीं बन पाया। तो when it comes to putting into, into practice, it becomes a problem for us. तो जब इंग्लिश को जो सब्जेक्ट हमने सीखा है उसको प्रैक्टिस में व्यवहारिक रूप से यूज करने की जरूरत पड़ती है तो हमारे लिए समस्या बन जाती है। काफी हमारे कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो अपना मीडियम चेंज करना चाहते हैं, हिंदी से इंग्लिश मीडियम में जाना चाहते हैं हायर स्टडीज के लिए, या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें जो उनको इंटरव्यूज के लिए या डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के लिए वो अपना मीडियम हिंदी से इंग्लिश चेंज करना चाहते हैं। इंग्लिश में जब वो ट्वेल्थ में पढ़ते रहे होंगे तो उनके मार्क्स भी अच्छे आए होंगे, लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि उसको लिखना और पढ़कर उसको समझना और उसका आंसर करना, वो समस्या है। तो ये अल्फा बैचेस जो हैं, these are meant to help you in learning English, not just as a subject but as a skill. तो ये हमारे अल्फा बैचेस होते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस इंग्लिश का कवर करते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल हम आपको, जैसे स्पोकन इंग्लिश क्लासेस में कई बार क्या होता है कि हमें इंग्लिश बोलनी तो आ जाती है, we get fluency there, we get confidence there, but we don't get clarity. Confidence आ गया, फ्लुएंसी आ गई, बट क्लैरिटी नहीं आई। जो हम बोल रहे हैं उसके पीछे लॉजिकली हम कितना सही है हमें खुद भी कई बार नहीं पता होता। तो वो समस्या भी अच्छी, मतलब वो अच्छी बात नहीं है, वो भी एक प्रॉब्लम ही है। आप में कॉन्फिडेंस है, आप में क्लैरिटी है, बट अगर आप मतलब आप कॉन्फिडेंस है, फ्लुएंसी है, बट अगर क्लैरिटी नहीं है तो it is not a good thing, ये अच्छी बात नहीं है। तो क्लैरिटी भी हो, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी भी हो, साथ ही साथ में हमारे पास मेथड्स हो कि हम अपने को एक्सप्रेस कर पाए। The things that we have learned जो हमने सीखा है when needed we should be able to put that into practice, तो हम उसको व्यवहार में भी ला पाए। तो इसके लिए अल्फा बैचेस होते हैं। मैं अल्फा बैचेस के बारे में आपको ज्यादा जानकारी देता हूं इस वीडियो में। सबसे पहले हम ये सीखते हैं कि ये अल्फा बैचेस होते किसके लिए। ये अल्फा बैचेस ऐसे लर्नर्स ऑफ इंग्लिश के लिए हैं जो इंग्लिश के एक प्रैक्टिकल कमांड डेवलप करना चाहते हैं with concept clarity. They don't want to compromise with the clarity, they don't want to compromise with the understanding, as happen most of time. जैसा कि अक्सर होता है कि इंग्लिश आ गई बट क्लैरिटी नहीं आई, अंडरस्टैंडिंग नहीं है, जो हम बोल रहे हैं वो लॉजिकली कितना, ग्रामेटिकली कितना सही गलत है उसका हमें खुद भी कई बार पता नहीं होता है। तो ऐसी सिचुएशन ना बने, तो ऐसे लर्नर्स जो इंग्लिश को अपनी लाइफ में यूज करना चाहते हैं in everyday communication, everyday communication में उसका यूज करना चाहते हैं, रिटर्न में यूज करना चाहते हैं, कोई मैसेज लिखना है, कोई लेटर लिखना है, कोई एप्लीकेशन लिखना है, ऐसे लिखना है, या वो स्पोकन में उसका यूज करना चाहते हैं। सोशल गैदरिंग्स हो सकती हैं, कोई स्पीचेस हो सकती हैं, डायलॉग हो सकता है, इंटरव्यू हो सकता है, तो उसमें वो चाहते हैं कि इंग्लिश उनको यूज करें और कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ में यूज करें, तो उनके लिए ये बैचेस हैं। Those learners of English who wish to have a practical command of English so that they can use English confidently, correctly and effectively. The most important word. In their everyday communication, जो हमारा everyday communication होता है written and spoken, उसमें reading, writing, speaking सब में। The course has been designed as to help such learners learn English in a practical way rather than theoretically. Course को इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप जैसे ऑर्डिनरी क्लासेस में, स्कूल्स में या कोचिंग में पढ़ते हैं इंग्लिश उस तरीके से चल रहा है। Here you will be an active learner. यहाँ पर आप एक एक्टिव लर्नर होंगे, you won't be a passive learner only. ऐसा नहीं होगा आप पैसिव लर्नर होंगे, आपको बताया जा रहा है आप सुन रहे हो, नहीं, you will have to do things. सबसे पहले हम एक सिलेबस समझ लेते हैं कि ये जो हमारा अल्फा बैच 2024 है, इसके सिलेबस में क्या-क्या रखा गया है। These batches have dynamic syllabus, you know, इनका कोई फिक्स सिलेबस नहीं होता। These are these batches have dynamic syllabus, इनका सिलेबस बहुत डायनामिक होता है। तो we have a different syllabus this time for our alpha batch. Last time के जो हमारे अल्फा बैचेस थे उनसे जो हमें फीडबैक मिला, जो बच्चों को जानने को मिला कि ये भी होना चाहिए बैच में, वो भी होना चाहिए, तो we have included those things in this alpha batch. उन चीज़ों को हमने इस अल्फा बैच में इंक्लूड किया। There are certain things that can not be compromised with. कुछ चीज़ें तो ऐसे हैं जिनको हम छोड़ नहीं सकते, क्योंकि उनके बगैर अगर आपने सीखा तो वो नहीं सीखना ही है। तो कोर थिंग्स को तो हम छोड़ नहीं सकते हैं, बट उसके बाद में एडिशनल जो ज़्यादा बेनिफिट करें हमारे लर्नर्स को अल्फा बैच में जो एनरोल्ड होते हैं, तो उनके लिए हमने कुछ नई चीज़ें भी इसमें नया सिलेबस में ऐड भी किया है। अब from the feedback from our students of alpha batches, हमारे पुराने अल्फा बैचेस के स्टूडेंट्स थे उनके फीडबैक्स हैं। तो देखिए बैच का सिलेबस है एसेंशियल ग्रामर।
क्योंकि अगर उसकी हमें एसेंशियल ग्रामर हमें नहीं पता होगी, ठीक है, तो फिर जो भी हम बोलेंगे लिखेंगे उसको लेकर हमेशा हमारे अंदर एक डाउट रहेगा कि हमने जो बोला क्या वो सही है, हमने जो लिखा क्या वो सही है। तो वो कॉन्फिडेंस काइंड ऑफ थिंग जो है ना वो आ नहीं पाएगी, क्योंकि अगर आपको क्लैरिटी ही नहीं है तो कॉन्फिडेंस कभी नहीं आएगा। तो एसेंशियल ग्रामर जो है वो सारे बैचेस का ही कोर पार्ट होता है, that can not be compromise with. तो अल्फा बैचेस में भी जो एसेंशियल ग्रामर है वो आपके सिलेबस में है, क्योंकि इसी से क्लैरिटी आएगी, क्लैरिटी से ही कॉन्फिडेंस आएगा। उसके बाद में एवरीडे वोकेबुलरी है, कोलोकेशंस हैं, इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, ठीक है। उसके बाद में डिस्क्रिप्शन वर्ड्स हैं, एकेडमिक वर्ड लिस्ट है, वर्ड्स डिस्क्राइबिंग सिचुएशंस हैं, वर्ड्स डिस्क्राइबिंग पर्सनैलिटीज हैं, वर्ड्स डिस्क्राइबिंग इमोशंस हैं, वर्ड्स डिस्क्राइबिंग स्टेट्स हैं। तो इस तरीके की जो एवरीडे वोकेबुलरी है जो हमें लिखने में, पढ़ने में, बोलने में यूज करनी पड़ती है, वो भी सिलेबस का पार्ट है। साथ ही साथ में transformation, because when we have to use English as a skill, जब हमें इंग्लिश को एज ए स्किल यूज करना है, we have to put the things that we learn into practice. तो वहाँ पे translation becomes very important, it plays an important role there. तो डिफरेंट टाइप ऑफ सिचुएशंस में हम अपने दिमाग में जो आइडियाज हैं, जो हमारे पास थॉट्स हैं, जो हमारे पास पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन है, उनको लिखें कैसे, उनको बोलें कैसे, क्या स्ट्रक्चर्स उनके लिए हमें यूज करने चाहिए, किस तरीके से हम एक बात को कह सकते हैं। कोई सिचुएशन डिस्क्राइब करनी है, कोई पर्सन डिस्क्राइब करना है, तो उस सिचुएशन या पर्सन को डिस्क्राइब करने के लिए क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, तो ये हम ट्रांसलेशन में सीखेंगे। ट्रांसलेशन और ट्रांसफॉर्मेशन दोनों ही हैं। ट्रांसफॉर्मेशन में कि हमें एक ही बात को कहने के लिए कितने तरीके यूज कर सकते हैं, it gives a kind of variety to your communication. आपने देखा होगा बहुत से लोग कहते हैं एक बात को कहने के लिए एक साथ तरीका ही यूज करते हैं, certain type of phrases, certain type of sentence structures होते हैं और उन्हीं को वो यूज करते रहते हैं उस बात को यूज करने में। तो it feels a kind of boring, थोड़ा समय के बाद में फिर वो बोरिंग लगने लगता है कम्युनिकेशन। तो if we have a good command of transformation, तो हम एक ही बात को अलग-अलग तरीकों से, इंटरेस्टिंग तरीकों से कह सकते हैं। We, we have a variety of methods. तो transformation and synthesis, it is not written here but that is also part of the syllabus. Transformation and synthesis are the part of the syllabus. And descriptive writing. When we have learned all the things mentioned above, then we have to come to the descriptive writing. Now we have to put our ideas into words. जो हम जानते हैं, जो हमारे पास आइडियाज हैं, we have to put them into words. अब हमें उनको लिखना है। We have to write a paragraph, we have to write some essay or an application or a letter, formal or informal, any kind of letter. तो उसको हम कैसे लिखें? तो descriptive writing is the part of syllabus as well.
बैच के बारे में बेसिक से जानकारी, बैच के जो डिटेल्स है मैं आपको दे देता हूँ। We are going to start the live class. The admissions are open. सबसे पहले एक चीज समझ लीजिए, the admissions are already open. The moment you are watching this video, जिस समय आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो एप्लीकेशन पर, हमारा एंड्रॉइड एप्लीकेशन है एसेक लाइव एप्लीकेशन पर एडमिशंस इस बैच के ओपन है। Live lectures will start on ninth of September. Ninth of September से आपके लाइव लेक्चर्स स्टार्ट हो जाएंगे। क्लासेस का शेड्यूल रहेगा 4 PM to 5:30 PM Monday to Friday. ये क्लासेस का शेड्यूल रहेगा। Anything that you want to know, if you have got any query, कोई भी क्वेरी है, कुछ भी जानना चाहते हो, कोई क्वेश्चन है आपका, so these are our contact numbers. ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं जिन पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो WhatsApp के थ्रू, कॉल के थ्रू। अभी until we start live lectures, जब तक हम लाइव लेक्चर्स नहीं स्टार्ट कर रहे हैं, मीन्स नाइन्थ ऑफ सितंबर तक, तब तक फीस में एक स्पेशल डिस्काउंट भी है। क्या फीस है, क्या डिस्काउंट है, that is mentioned on the app, और you can just contact on these numbers and get the information regarding that. तो जब तक लाइव क्लासेस नहीं स्टार्ट हो रही हैं नाइन्थ ऑफ सितंबर तक, तब तक आपको एक फीस में डिस्काउंट भी है फॉर अर्ली बर्ड्स। अब यहाँ पर जो हमारा सिलेबस है इसके बारे में मैं थोड़ा सा डिटेल से आपको बता देता हूँ। ये जो सिलेबस है, जैसे हमने लिखा एसेंशियल ग्रामर, तो एसेंशियल ग्रामर में हम क्या-क्या कवर करेंगे। तो एसेंशियल ग्रामर में एक तो आपको फंडामेंटल्स, लैंग्वेज फंडामेंटल्स जो है, इनका रिकॉर्डेड कोर्स मिलेगा, वीओडी लिखा हुआ है, तो ये आपको रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे। At the moment you join the batch, जैसे ही आप बैच को ज्वाइन करते हो उसी मोमेंट आपको इनका एक्सेस मिल जाएगा। तो उसमें जो फंडामेंटल्स के लेक्चर्स हैं, उनकी प्रैक्टिस क्लासेस हैं, वो आपको तुरंत ही मिल जाएंगे। आप उन लेक्चर्स को देखिए, अपने नोट्स बनाइए, अपना लिखिए उनको, उनसे रिलेटेड कोई आपके डाउट्स कंफ्यूजन्स हैं उनको नोट कर लीजिए। लाइव लेक्चर्स में सबसे पहले जो फंडामेंटल्स हैं उन पे ही डिस्कशन स्टार्ट होगा, उन पे डाउट डिस्कशन स्टार्ट होगा और आपके जो भी डाउट्स कंफ्यूजन्स होंगे सबसे पहले उनको ही डिस्कस किया जाएगा। तो एसेंशियल ग्रामर में आपको फंडामेंटल्स मिलेंगे, सेंटेंस स्ट्रक्चर्स हैं, इन पर लाइव क्लासेस होंगी जो आपको ट्रांसफॉर्मेशन में फिर फर्दर ट्रांसलेशन में हेल्प करेंगे। तो हम इस तरीके के सेंटेंस स्ट्रक्चर्स को डिस्कस करेंगे। पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हैं, वर्ब्स हैं, कंजंक्शंस हैं, प्रेपोजिशंस हैं, एडजेक्टिव एडवर्ब्स हैं, नाउन्स प्रोनाउंस हैं, उनके एसेंशियल यूसेस हैं, वो डिस्कस किए जाएंगे। All parts of speech, tense है, मूड है, कंडीशनल्स हैं, वॉइस पॉजिटिव है, पॉजिटिव वर्ब्स हैं, नॉन फाइनाइट वर्ब्स हैं, वो सब डिस्कस होंगी। Articles and determiners, they play very important role in transformation and translation. Sometimes people don't pay proper attention to them, but determiners and articles are very important when it comes to translation. जब हम ट्रांसलेशन की बात करते हैं तो आर्टिकल्स और डिटरमिनर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और कई बार वो गुड़ का गोबर कर देते हैं जिनको सही यूज करना नहीं आता है। तो हमारे सिलेबस में एसेंशियल ग्रामर में आर्टिकल्स एंड डिटरमिनर्स भी हैं।
Everyday vocabulary, everyday vocabulary जो हमारा है उसमें हम क्या सेक्शन में कवर करेंगे? We have got, we have divided the whole syllabus of Alpha batch into 5 sections. तो this is the second section, everyday vocabulary. तो इसमें स्पेलिंग्स, कई बार जब हम लिखना शुरू करते हैं तो हमें पता चलता है कि we don't know the spelling of this word, हमें तो इस वर्ड की स्पेलिंग ही नहीं पता। ई पहले आएगा, आई पहले आएगा, डबल सी आएगा, सिंगल सी आएगा, डबल एल आएगा, क्या आएगा वो वी डोंट नो दैट। तो we have included that in the syllabus. From the feedback of our students in previous alpha batches, पुराने अल्फा बैचेस में जो स्टूडेंट्स थे उनका ऐसा फीडबैक था कि सर स्पेलिंग्स को भी सिलेबस में इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि जब हम कुछ लिखना शुरू करते हैं तो हमसे कई बार स्पेलिंग ही गलत हो जाती है। देयर आर सर्टेन वर्ड्स, ठीक है, जिनकी स्पेलिंग अक्सर लोग गलत करते हैं। मैं आज भी देखता हूँ sometime student send, uh, messages on, uh, WhatsApp and video की स्पेलिंग वो लिख देते हैं V E D I O, quite common, ठीक है। तो इस तरीके की गलती कर देते हैं। प्रिविलेज का स्पेलिंग गलत लिखे बैठे हैं। And there are some very important words. तो हम स्पेलिंग को स्पेशल लेक्चर्स देंगे वोकैब सेक्शन में, तो स्पेलिंग्स जो है उसको भी कवर किया जाएगा। एफिक्सेस हैं, जैसे प्रीफिक्सेस हैं, सफिक्सेस हैं, उनका मीनिंग है, उनकी इंपॉर्टेंस है, रूट वर्ड्स हैं, these are also part of the syllabus. Collocations हैं कि जो सेट स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर्स हैं किसी सिचुएशन में डिस्क्रिप्शन के लिए, उनका भी हम यूज कॉलोकेशंस जो है इस बैच में सीखेंगे। एवरीडे वर्ड्स हैं, एकेडमिक वर्ड्स, जो एक पढ़े लिखे पर्सन से एक्सपेक्टेड होता है कि अगर इसने इंग्लिश को पढ़ा है तो इस पर्सन को इस लेवल तक का तो इंग्लिश में वर्ड लिस्ट कवर होगी ही होगी, तैयार होगी। तो अकेडमिक वर्ड लिस्ट है उसको भी हम कवर करेंगे। वर्ड्स की जो कैटेगरीज हैं, जैसे मैं भी आपको बता रहा था कि we have to describe some situation, we have to describe emotions, we have to describe states, we have to describe relations, emotions, तो उनके लिए कैटेगरी वाइज वर्ड्स को भी हम स्टडी करेंगे। इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, लिटरेरी अल्यूजन्स हैं, जैसे एक हॉब्सन्स चॉइस इडियम होता है, आपने पढ़ा होगा, तो हॉब्सन कहाँ से आया, इसका ओरिजिन क्या है, इस तरीके के जो लिटरेरी अल्यूजन्स हैं। एक्लीज हील काफ़ी कॉमन इडियम है, सबने पढ़ा होगा, तो उसका लिटरेचर में उसको कहाँ से लिया गया, उसका मतलब क्या है। तो इस तरीके के जो लिटरेरी अल्यूजन्स हैं जो हमारी आम बोलचाल की भाषा में काफ़ी कॉमन है, अगर हमें के उनको ओरिजिन पता हो तो उनके मीनिंग समझने में और उनको हम बेहतर तरीके से यूज कर पाएँगे। तो लिटरेरी अल्यूजन्स हैं, उनको भी वोकैब पार्ट में कवर किया जाएगा। फिर आगे ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन में पार्ट्स ऑफ स्पीच का ट्रांसफॉर्मेशन, नाउन को एडजेक्टिव में, एडजेक्टिव को नाउन में, वर्ब को एडजेक्टिव में, वर्ब को एडवर्ब में, इस तरीके से पार्ट्स ऑफ स्पीच का ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हम उसको अप्लाई कर सकते हैं अपना रिटन इंग्लिश में, स्पोकन इंग्लिश में, पार्ट्स ऑफ स्पीच का ट्रांसफॉर्मेशन किस तरीके से हेल्प करता है उसको हम प्रैक्टिकली सीखेंगे। बाकी जो अदर टाइप ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं, words to phrases, clauses to phrases, phrases to clauses, all this type of transformation and sentence types.
Transformation of the types of sentences, simple to complex, complex to compound, compound to simple, this kind of assertive to negative, negative to assertive, assertive to affirmative, all this kind of sentences. तो हम पूरा ट्रांसफॉर्मेशन को कवर करेंगे। सिंथेसिस एज वेल ध्यान रखेंगे। फिर आगे ट्रांसलेशन। अब ट्रांसलेशन में हम कैसे किसी बात को कहना है उसको सिचुएशन के अकॉर्डिंग सीखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन को, ट्रांसलेशन को। तो ट्रांसलेशन पे सबसे ज़्यादा मेहनत की गई इस बार, मैं आपको बताऊं तो ये जो हमारा सिलेबस है ALPHA2024 का, इसमें सबसे ज़्यादा जो मेहनत की गई है वो इसी पार्ट पे की गई है, ट्रांसलेशन पे, कि हम किस तरीके से ट्रांसलेशन बच्चों को सिखाएं कि वो उनके लिए केवल एक थ्योरी बन के ना रह जाए, वो उसको जरूरत पड़ने पे रियल लाइफ सिचुएशंस में when they have to speak, when they have to write, तो वो उसका यूज कर पाए करेक्टली। तो ट्रांसफॉर्मेशन में हमने ट्रांसफॉर्मेशन को कैटेगरीज में, सिचुएशनल कैटेगरीज हैं उनमें कैटेगराइज कर दिया और उनके अकॉर्डिंग सीखेंगे। कंपैरिजन एंड कॉन्ट्रास्ट के सिचुएशंस होती हैं तो उनमें किस तरीके के सेंटेंसेस होते हैं, how to से them into English. Certainty and necessity है, मॉडल्स के यूज के थ्रू हम इसको सीखेंगे। परमिशन प्रोहिबिशन है तो इनके थ्रू हम मॉडल्स के यूजेस को सीखेंगे, ठीक है। किस तरीके की सिचुएशंस होती हैं and how to select a proper model in that situation. Cause and condition की सिचुएशंस हैं, निगेशन है, इंटरोगेशन है, सेमी निगेशन है, जनरल निगेशन है, डबल निगेशन है। तो उन सिचुएशंस को जो रियल लाइफ में हैपन होती हैं, अगर हमें लिखना बोलना पड़े तो हम कैसे उनको कहें बोलें, ठीक है। इम्फेसिस है, इन्वर्जन है, स्पेशियल एंड टेम्पोरल रिलेशंस हैं। बेसिकली प्रेपोजिशंस की बात हो रही है कि हमें अगर वर्ड्स का या ऑब्जेक्ट्स का रिलेशन स्पेस और टाइम में शो करना है तो उसके लिए हम कैसे शो करें, किस तरीके से हम किसी बात को कहें, तो वो प्रेपोजिशंस के थ्रू हम इसको सीख सकते हैं। सिचुएशनल मॉडिफायर्स हैं, आर्टिकल्स हैं, डिटर्मिनर्स हैं। इनके अलावा apart from articles and determiners there are many kinds of modifiers, बहुत टाइप के मॉडिफायर्स होते हैं, तो उन मॉडिफायर्स को डिफरेंट सिचुएशंस में कैसे यूज करना है, तो ये सब हम ट्रांसलेशन में सीखेंगे, ठीक है। And I hope you will enjoy it most. आप इसको सब, वैसे तो सारा सिलेबस ही अच्छा है, एवरीडे वोकैब भी अच्छी है, एसेंशियल ग्रामर भी अच्छी है, ट्रांसफॉर्मेशन सिंथेसिस भी अच्छा है, बट आई होप, मतलब मुझे ऐसा लगता है you people will enjoy this the most. आप सबसे ज्यादा इसी को एंजॉय करोगे, ट्रांसलेशन पार्ट को। फिर डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश, जब बाकी फोर सेक्शंस हमारे डिस्कस हो चुके होंगे सिलेबस के, तो हमारा final and fifth, fifth and final section है डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश। अब आप लिख के भी दिखाओ, आपने सीख लिया है, आपको कॉन्फिडेंस भी आ गया, आपको क्लैरिटी भी आ गई, now you have to perform, अब करके दिखाओ। तो उसके लिए पंक्चुएशन यूजेस हैं डिस्क्रिप्टिव राइटिंग में।
पंक्चुएशन मार्क्स होते हैं, कैपिटलाइजेशन है, मार्क्स, स्पीच मार्क्स हैं, कॉमा है, सेमी कॉलन है, अपस्ट्रॉफीज हैं, उनका कैसे सही यूज़ करना है। तो पंक्चुएशन मार्क्स के यूजेस हम सीखेंगे। आंसर राइटिंग है, जैसे आप देखते होंगे कि यूपीएससी के एग्जाम्स होते हैं या बाकी भी उस तरीके के अदर एग्जाम्स होते हैं, उनमें आपको एक टेक्स्ट दिया गया, आपको उसको पढ़ के उसका आंसर लिखना है। एबीसीडी पार्ट टिक नहीं मारना है, you have to write the answer, आपको एक्सप्लेन करना है। तो कैसे हम किसी क्वेश्चन का प्रॉपर आंसर लिखें, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अप्रोच करना पड़ता है आंसर को। तो हम क्वेश्चन को किस तरीके का क्वेश्चन है तो उसको कैसे आंसर लिखें, कैसे उसकी शुरुआत करें, आंसर राइटिंग हम इसमें डिस्कशन करेंगे। लेटर राइटिंग है, formal and informal, application writing और essay writing. These things are the part of the syllabus. We have kept one thing optional, एक चीज हमने ऑप्शनल रखी है, English speaking drills. Those of you, आप में से ऐसे बच्चे जो कि इंग्लिश स्पीकिंग की भी प्रैक्टिस करना चाहते हैं और चाहते हैं कि हम उनको एक ऑप्शन दें कि जहां पर वो हमारे साथ में ऐसा कर पाएं, तो ये ऑप्शनल है। इसके लिए आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो this is the alpha batch. कैसा लगा आपको सिलेबस? आपको क्या लगता है ये बैच आपके लिए कितना जरूरी है, सोचिए। और एडमिशन जैसा कि मैंने आपको बताया ओपन है, आप बैच को ज्वाइन कर सकते हैं हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर जाकर। एंड्रॉयड एप्लीकेशन है एसेक लाइव। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं, then we are available on these contact numbers. हम इन कॉन्टैक्ट नंबर्स पे अवेलेबल हैं, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।